यूपी एस्टेफ ने डॉक्टर बंसल हत्याकान का कई सालों बाल आखिर खुलासा कर दिया डॉक्टर बंसल की हत्या की योजना नैनी सिंटल जेल में बनी थी और इसको दो शूटर ने अंजाम दिया था इस मामले में एस्टेफ ने एक आरोपी शादाप को पकड़ लिया ह जो प्रताब गड़ का रहने वाला है जीवन जोती अस्पताल के डिरेक्टर डॉक्टर बंसल की हत्या 12 जन्वरी 2017 में शाम को उस वक्त की गई थी जब वो अपने चेंबर में मरीज देख रहे थे उसी दोरान दो शूटर अस्पताल में गुसे और ताबर तोड़ गोलिया अग्यात विक्तियों द्वारा गोली चलाई गई जिससे उनकी मौत हो गई है इस घटना का अनावरन के लिए हमने चार टीमों का घठन कर लिया है डाक्टर बंसल के हत्या अचानक नहीं की गई बलकि इस हत्याकांड की योजना नैनी जेल में बनी दसर डाक्टर बंसल ने अपने बेटे के अड्मिशन के लिए पचपन लाख रुपाए आलोक सिना नामा के शक्स को दिया था लेकिन आलोक सिना ने वो पैसा गवन कर लिया जिस पर डाक्टर बंसल ने उसके खिलाब मुकदमा दर्च कराकर उसको जेल भिजवा दिया था नैनी की जिस जेल में आलोक सिना को रखा गया था उसी बेरेक में दिलीप मिश्रा अक्तर कट्रा अतीक हमर का शूटर तोता और गुलाम रसूल भी मौजूद थे आलोक ने सब के सामने कहा कि डाक्टर बंसल की हत्या करवानी है तब अक्तर कट्रा ने अबरार मुल्ला के माद्यम से शूटर मक्सूद उर्फ जैद यासिर और शादाव को इस वारदात के लिए हायर किया इसमें पांच लाग नगत देने और काम होने के बाद दस लाग देने की बात तैय हुई जिसमें पांच लाग रुपए और पिश्टल देकर शादाव और यासिर को जिवन जोती अस्पताल भेजा गया और डाक्टर बंसल की बोली मारता हत्या कर दी गई कटना के डेल महीने बाद तक दस लाग रुपए शूटरों को नहीं मिला जिससे यासिर और अबरार मुल्ला में जगड़ा हो गया और अबरार ने यासिर के हत्या करा दी शादाव को जब पता चला कि वारदार की सीसी टीवी फोटेज में उसकी शकल आ गई तो वो एक पुराने मामले में जेल गया और फिर मुंबई में छुप गया लकनो एस्टीव की टीम और प्रियागराज एस्टीव की जूलिट ने शादाव पर बारीकीर से नदर रखी और उसे लकनो के चिनहेट इलाके से पकल लिया शादाव हाटकोर अपरा दी है उसके उपर एक दर्जन गंबीर धारों में मुकदमा दर्ज है और उसके उपर पचास हजार का इनाम भी था पुछताज में उसने श्टीव को डाक्टर बंसल की हत्या की कली से कली पूरी बात बता दी